जे श्री श्याम दोस्ते विश्व का सबसे बड़ा दानी मंदिर कलिव का सबसे बड़ा चमतकारी मंदिर बगवान श्री कृष्ण का दूसरा रूप आखिर क्यों बड़े से बड़ा बिजनस में इने अपना पार्टनर बनाता है आखिर क्या है इसका परमुकारत आईए जानते हैं इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों मैं शेखर आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चेनल ब्रदर्स क्लासेस के आखिर कहां है ये चमतकारी खाटू शाम का मंदिर तो दोस्तों रंग रंगे राजस्तान की प्यारी सी राजदानी पिंख सिटी जेपुर से करीब 70 किलोमेटर दूर प्यारे से सिकर जिले में इस्तिथ है बाबा खाटू शाम का मंदिर जिनका मूल नाम बर्बरित था और जिने सीश का दानी भी कहा जाता है क्या कारण है कि बाबा खाटु शाम का मंदिर इतना प्रसिद और चमतकारी है दरसल दोस्तों इसी मान्यता है कि लगबग एक हजार वर्ष पूर्व रूप सिंग जोहान की पतनी ने अपने स्वपन में देखा कि बरबरिक ने उन्हें अपनी छवी धर्ती से बाहर निकालने का निद्देश दिया और सांकेतिक इस्तान की खुदाई करने पर स्री शाम बाबा की व्रतमान मूर्ती निकली जिसे मंदिर में इस्थापित किया गया तदा जहां से मूर्ती निकली उसे शाम कुंड के नाम से भी जाना जाता है और इस कुंड की एक बहुत ही बड़ी मान्यता है कि ये कुंड एक चमतकारी कुंड है और जो भी इसमें सनान करता है वो कुष्ट रोग और कई ऐसे रोगों से निवारन पाता है खाटू शान जी को भगवान श्री कृष्ण का कल्योगी अवतार के रोप में माना जाता है खाटू शान जी का सम्मंद आज से नहीं बलकि महावारत के समय से और ये पांडव पुत्र भीम के पोत्र थे और जब महावारत की लड़ाई हो रहे थी तब बरबरिक ने युद देखने का निड़ने लिया और जब भगवान श्री कृष्ण उनसे पूछा कि आप इस युद में किसकी तरब हो तो बरबरिक ने जवाब देते वे कहा कि मैं उस पक्ष की तरब हूँ जो पक्ष और इसी कारण से उन्हें हारे का सहारा भी कहा जाता है लेकिन बगवान श्री कृष्ण जानते थे कि इस युद का परिणाम क्या होगा श्री कृष्ण को डर था कि कहीं पांडवों को इस कारण हार का सामना ना करना पड़ी ऐसे में बगवान श्री कृष्ण ने बरबरिक को रोकने के लिए उनसे दान की मांग थी और दान में उन्होंने शीष मांग लिया बरबरिक का और महादानी बरबरिग ने अपना शीष दान देने का फेसला किया लेकिन उन्होंने युद्ध देखनी की इच्छा भी जाहे थी यही कारण है कि दुनिया में सबसे बड़ा दानी खाटू बाबा इस शाम को कहा जाता है उसके बाद श्री कृष्ण ने इनकी इच्छा नुसार इच्छा स्रीकारते हुए इनका शीष युद्ध वाली जगां के पास एक पहाड़ी पर रख दिया और जब युद्ध समाप्थ हुआ और पांडव इस बात में उलजे रहे कि इस युद्ध के जीद का श्रे किशे देना चाहिए तब बरबरिक ने कहा कि ये जीद सिर्फ और सिर्फ बगवान श्री कृष्ण की वज़े से मिली है बगवान श्री कृष्ण बरबरिक के इस दान से इतने प्रसन हुए कि उन्होंने प्रसन होते हुए खाटू बाबा शाम को कल्यूग में शाम के नाम से पूजे जाने का वरदान दिया और आज हम इने खाटू बाबा शाम के नाम से जानते हैं ऐसी मान्यता है कि स्री शाम बाबा सब की मनोकामना पूर्ण करते हैं और फर्ष से अर्ष तक पहुंचाते हैं इसी लिए बड़े से बड़े बिजनस्मेन उन्हें अपने बिजनस में पार्टनर बनवाते हैं खाटू शाम मंदिर में हर रोज लाखों की संचा में भगत आते और खाटू से लगबक 30 किलोमेटर दूर रेवासा पहाड़ी पर जीन माता वे हर्शनात का मंदिर भी इस्तित है अगर आप कभी खाटू शाम मंदिर में दर्शन करने जाएं तो मैं आपसे ये जरूर कहूंगा कि आप हर्शनात और जीन माता के मंदिर में भी जाएं जिने भाई बेहन का मंदिर भी कहा जाता है जे श्री खाटू शाम में दोस्तों अगर आपके वीडियो अच्छा लगाओ तो आप प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों और रिस्तेदारों में इस वीडियो को शेयर जरूर करें जे हो खाटू शाम में